हेलो स्टूडेंट्स, इस video में हम जो टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वो है Cataract. तो Cataract की बात करें तो ये एक तरह का आई डिसऑर्डर होता है और आईज़ में भी ये किसको अफेक्ट करता है, जो आई के लेंस होते हैं। अब लेंस की बात करें कि लेंस का कॉमन फंक्शन क्या होता है, तो जो भी लाइट आईज़ के अंदर एंटर करती है उनको लेंस रेटिना पे फोकस करने का काम करता है, यही काम होता है लेंस का। तो अपन बात करें Cataract की कंडीशन में होता क्या है, तो Cataract एक ऐसी प्रॉब्लम होती है जिसमें लेंस में cloudiness हो जाती है या opacity फॉर्म हो जाती है। जनरली लेंस का जो अपीयरेंस होता है, जो नेचर होता है, वो बिल्कुल क्लियर होता है, बट Cataract की कंडीशन में क्या होता है कि लेंस के अंदर cloudiness फॉर्म हो जाती है या लेंस में opacity फॉर्म हो जाती है। तो मैं आपको इसको इमेज के थ्रू बता देता हूँ कि कैसा लेंस यहाँ पे देखने को मिलता है Cataract में। तो अभी जो डायग्राम देख रहे हैं, जो इस साइड का डायग्राम है इसमें नॉर्मल जो है उसमें देखोगे कि आप बिल्कुल लेंस का जो अपीयरेंस है वो कैसा है, क्लियर है। बट जो Cataract की कंडीशन होगी उसमें क्या होता है कि लेंस के सेंटर में क्या हो जाता है, यहाँ पे वाइट पैचेस फॉर्म हो जाते हैं या cloudiness बन जाती है, जिस कंडीशन को अपन क्या बोलते हैं, Cataract. तो ये तो बात हो गई कि Cataract की कंडीशन में लेंस में cloudiness फॉर्म हो जाती है, बट अब जो यहाँ पे cloudiness फॉर्म हो रही है उसकी वजह से प्रॉब्लम क्या देखने को मिलती है, तो जो लाइट नॉर्मली लेंस के थ्रू पास हो रही थी वो क्या होगी, पास नहीं हो पाएगी ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से या cloudiness की वजह से। तो अब अगर यहाँ पे जो लाइट पास नहीं होगी तो उस वजह से क्या रिजल्ट देखने को मिलेगा, पर्सन में vision loss की प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। और अगर इस कंडीशन को ट्रीट नहीं किया जाए टाइम से तो बाद में चल के बाद में पर्सन को ब्लाइंडनेस भी हो सकती है, पर्सन का जो विजन है वो बिल्कुल पूरी तरह से ख़त्म हो सकता है। ओके, तो ये Cataract की एक सिंपल डेफिनेशन हो गई कि Cataract एक तरह की ऐसी कंडीशन होती है जिसमें आई के लेंस में cloudiness या opacity फॉर्म हो जाती है, जिस वजह से पर्सन में क्या प्रॉब्लम देखने को मिलती है, vision loss की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। और अगर इसको टाइमली ट्रीट नहीं किया जाए तो पर्सन में ब्लाइंडनेस भी हो सकती है। ओके, नेक्स्ट अब इसके बाद अपन बात करते हैं इसके Causes या रिस्क फैक्टर्स की। तो इसमें मोस्ट कॉमन जो फैक्टर होता है वो होता है एज, मीन्स बढ़ती एज के साथ जो है मोस्टली केसेस देखने को मिलते हैं Cataract के। नेक्स्ट वन यहाँ पे हेरिडिटी भी यहाँ पे कॉज हो सकती है, मीन्स पर्सन की फैमिली में अगर पहले किसी को Cataract की कंडीशन थी तो पर्सन में चांस हो सकते हैं कि आगे उसमें Cataract हो। नेक्स्ट वन यहाँ पे फैक्टर हो सकता है exposure to UV rays. UV rays जो होती है, अगर कोई पर्सन उनके एक्सपोज में लंबे टाइम तक रहता है तो उनमें भी Cataract की कंडीशन हो सकती है। नेक्स्ट वन यहाँ पे हो सकता है factor chronic exposure to heat, means लोग अगर ऐसी इंडस्ट्रीज़ में काम करते हैं जहाँ पे हीट का यूज़ किया जाता है, हाई टेम्परेचर प्रेजेंट रहता है, तो ऐसे पर्सन्स में भी Cataract हो सकता है अगर वो क्रोनिक एक्सपोजर में है। ओके, नेक्स्ट इसमें फैक्टर हो सकता है ग्लास ब्लोअर्स एंड वेल्डर्स, जो लोग वेल्डिंग का काम करते हैं। तो आप लोगों ने देखा होगा जब वेल्डिंग करते हैं तो जो है कुछ तरह की वहाँ पे रेस प्रेजेंट रहती है, लाइट प्रेजेंट रहती है। तो हमको बचपन में भी ये बात बोली जाती थी कि जो लाइट यहाँ पे निकलती है उसको डायरेक्ट नहीं देखना चाहिए, चश्मा वगैरह पहनना चाहिए। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो वो रेज निकलती है वो क्या करती है, आँख को नुकसान पहुंचाती है और उससे Cataract भी हो सकता है। तो अगर ऐसे कुछ वेल्डर्स है जो आई प्रोटेक्शन यूज़ नहीं करते हैं तो उनमें Cataract फॉर्म हो सकता है। ओके, नेक्स्ट फैक्टर आता है इंट्राओकुलर डिसऑर्डर्स। कुछ ऐसे इंट्राओकुलर डिसऑर्डर्स भी होते हैं जो Cataract कॉज कर सकते हैं, लाइक जो यूवीआइटिस है, ग्लाइकोमा है या रेटिनल डी अटैचमेंट। तो ऐसी तरह की जो कंडीशंस है उनमें क्या होता है, Cataract फॉर्म हो सकता है। ओके, नेक्स्ट वन कुछ यहाँ पे मेडिकेशंस भी हो सकती है जो Cataract कॉज कर सकती है, लाइक टेट्रासाइक्लिन है, फिनोथाइजिन है, ट्रैंक्विलाइजर्स है, ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव्स है या कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स ड्रग्स है। तो इस तरह की जो ड्रग्स हैं ये भी अगर कोई पर्सन लेता है तो उनमें Cataract हो सकता है। मीन्स कहने का मतलब ये है कि ये रिस्क फैक्टर्स है, ज़रूरी नहीं है कि हर कोई पर्सन अगर ये ड्रग ले रहा है तो उनमें Cataract फॉर्म हो, मीन्स कुछ एक लोगों में ये कंडीशन हो सकती है। नेक्स्ट वन Cataract के Types की बात करें तो जनरली मेनली Cataract के दो Types होते हैं, congenital cataract and acquired cataract. Congenital cataract का मीन तो ये होता है कि अगर Cataract की कंडीशन बर्थ से पहले हो रही है तो उसको बोलेंगे कंजीनाइटल। Acquired Cataract किसको बोलेंगे कि आफ्टर बर्थ किसी वजह से अगर Cataract की कंडीशन फॉर्म हो रही है तो उसको क्या बोलेंगे, Acquired Cataract. अब जो Congenital Cataract कंडीशन होती है ये क्यों डेवलप होती है बर्थ से पहले? लाइक जेनेटिक फैक्टर्स की वजह से डेवलप हो सकती है, माल न्यूट्रिशन की वजह से डेवलप हो सकती है या इन्फेक्शन की वजह से हो सकती है। ओके, नेक्स्ट वन अब बात करें Acquired Cataract की, तो Acquired Cataract जो होता है इसमें डिफरेंट वजह होती है, डिफरेंट Causes होती है, जिसके बेस पे इसको डिफरेंट Types में भी क्लासीफाई किया गया है। तो Acquired Cataract में फर्स्ट वन आता है Senile Cataract. अगर एज, बढ़ती एज के साथ अगर Cataract की कंडीशन हो रही है तो उसको क्या बोलेंगे, Senile Cataract. Traumatic cataract किसको बोलेंगे? अगर किसी आई में इंजरी हो गई या फॉरेन बॉडीज इंसर्ट कर हो गई जिस वजह से अगर Cataract कंडीशन फॉर्म हुई तो उसको क्या बोलेंगे, Traumatic cataract. नेक्स्ट वन यहाँ पे कॉज हो सकती है Radiation Cataract. मीन्स यूवी रेज की एक्सपोजर में आने से या रेडिएशन के एक्सपोजर में आने से अगर पर्सन में Cataract की कंडीशन फॉर्म हो रही है तो उसको क्या बोलेंगे, Radiation cataract. नेक्स्ट वन एक और यहाँ पे टाइप हो सकता है Electric Cataract. इसमें क्या होगा कि इलेक्ट्रिसिटी या जो करंट होता है, अगर कोई पर्सन उसके एक्सपोजर में आ जाए, किसी पर्सन को करंट लग जाए और उस वजह उस वजह से अगर Cataract की कंडीशन फॉर्म हुई तो उसको क्या बोलेंगे, Electric Cataract. तो ये तो बात हो गई डिफरेंट टाइप्स की, जिसमें मेन दो टाइप्स होते हैं। एक तो होता है Congenital Cataract जो बर्थ से पहले होता है, और Acquired Cataract होता है आफ्टर बर्थ। और Acquired Cataract के भी डिफरेंट टाइप्स होते हैं। नेक्स्ट वन, इसके बाद इसके क्लिनिकल फीचर्स की बात करें तो इसमें फर्स्ट जो फीचर है वो ये है कि gradual painless blurring and loss of vision due to lens opacity. अब जो यहाँ पे लेंस में opacity फॉर्म हुई है उसकी वजह से क्या होगा, ग्रेजुअली, ग्रेजुअली का मीन होता है कंटिन्यू, लगातार, धीरे धीरे। तो ग्रेजुअली यहाँ पे पर्सन में एक तो ब्लरिंग की प्रॉब्लम रहेगी, मीन धुंधला दिखाई देगा, दूसरा vision loss भी होगा। बट जो यहाँ पे vision loss की प्रोसेस रहेगी वो पेनलेस रहेगी, मतलब पर्सन को बिल्कुल भी पेन नहीं होगा, बट उसको धुंधला दिखाई देगा। ओके, नेक्स्ट यहाँ पे सिम्टम देखने को मिलेगा decrease colour perception, means person का जो कलर परसेप्शन की जो प्रोसेस है वो डिक्रीज हो जाएगी, पर्सन को कलर पहचानने में दिक्कत होएगी। नेक्स्ट वन यहाँ पे सिम्टम आएगा डिक्रीज विजुअल कैपेसिटी, जो पर्सन की देखने की क्षमता है, जो कैपेसिटी है वो कम हो जाएगी, वो कम देख पाएगा, उसको दूर तक नहीं दिखेगा, धुंधला दिखाई देगा। नेक्स्ट वन सिम्टम यह देखने को मिलेगा पुअर विजन एट नाइट, मतलब रात को उसको बिल्कुल भी या बहुत कम दिखाई देगा। नेक्स्ट वन फोटोफोबिया की यहाँ प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। फोटोफोबिया का मतलब होता है लाइट सेंसिटिविटी, जब भी वो लाइट की तरफ देखेगा तो उसकी आंखों में बहुत तेज दर्द होगा, तो उसको बोलेंगे फोटोफोबिया। नेक्स्ट वन यहाँ पे ब्लड इमेजेस दिखाई देगी, जब भी वो कोई अखबार पढ़ेगा, न्यूज़पेपर वगैरह या मोबाइल वगैरह चलाएगा या कोई भी टीवी वगैरह देखेगा तो उसको बहुत धुंधला दिखाई देगा। तो ये सब क्या है, सिम्टम है Cataract के। नेक्स्ट वन और भी यहाँ कुछ सिम्टम देखने को मिलेंगे, लाइक वाइट प्यूपिल। जो प्यूपिल पार्ट है मींस लेंस के आगे वाला जो पार्ट होता है वो कैसा हो जाएगा, वाइट हो जाएगा, वाइट कलर का सामने जो है अपीयरेंस रहेगा। नेक्स्ट वन यहाँ पे सिम्टम देखने को मिलेगा रेड्यूस लाइट ट्रांसमिशन, मीन्स इसका ये कि मतलब है कि जो लेंस है उसके थ्रू क्या होगा, लाइट लाइट का ट्रांसमिशन नहीं हो पाएगा। जनरली मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि लेंस क्या करता है, जो भी लाइट रेज बाहर से आती है उनको एंट्री देता है और यहाँ से होकर लाइट कहाँ जाती है, आई के अंदर जाती है और रेटिना पे फोकस करती है। बट यहाँ पे लेंस में opacity होने की वजह से जो है लाइट अंदर नहीं जा पाएगी और पर्सन को अच्छे से दिखाई नहीं देगा। ओके, तो ये बात हो गई इसके क्लिनिकल फीचर्स की। नेक्स्ट वन अब बात आती है इसके डायग्नोसिस की। तो सबसे पहले पर्सन का हिस्ट्री कलेक्शन करेंगे, present, past, medical and family history. उसके बाद फिजिकल एग्जामिनेशन करेंगे जिसमें जो आई एग्जामिनेशन करेंगे। तो यहाँ पे एक प्रोसीजर आता है ऑप्थेल्मोस्कोपी। इसके अंदर क्या करते हैं, आई का विजुअलाइजेशन करते हैं और इसके अंदर जो इंस्ट्रूमेंट यूज़ किया जाता है उसको बोलते हैं ऑप्थेल्मोस्कोप। ओके, इसके अलावा रेटिनोस्कोपी भी यहाँ कर सकते हैं जिसमें रेटिना का विजुअलाइजेशन भी कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट वन यहाँ पे एक और टेस्ट आता है जिसको बोलते हैं विजुअल एक्यूटी टेस्ट। ये क्यों किया जाता है? विजन लॉस का पता लगाने के लिए। जब भी हम ज, मतलब हमारा जो आंखें चेक करवाने जाते हैं शॉप्स वगैरह में, तो आपने वहाँ देखा होगा एक चार्ट रहता है, उस चार्ट पे आपको अलग-अलग लेंस लगा के पूछा जाता है कि आपको नंबर्स दिख रहे हैं या नहीं दिख रहे हैं। ठीक है, तो इस तरह के टेस्ट को क्या बोलते हैं, विजुअल एक्यूटी टेस्ट। ये किस लिए काम आता है? विजन लॉस का पता लगाने के लिए। तो Cataract में भी ये टेस्ट कर सकते हैं। तो ये तो बात हो गई डायग्नोसिस की। अब अगर बात करें इसके मैनेजमेंट की, तो जो Cataract का मैनेजमेंट है उसमें Surgery ही एकमात्र यहाँ पे ऑप्शन रहता है। तो यहाँ पे Surgery की बात करें तो यहाँ पे मेनली दो तरह की Surgery होती है, तो मैं आपको बता देता हूँ इनमें डिफरेंस क्या होता है। फर्स्ट वन Surgery तो होती है extra capsular cataract extraction, second surgery होती है Intra Capsular Cataract extraction. तो इनमें डिफरेंस क्या होता है, जो लेंस होता है इसको एक कैप्सूल कवर करके रखता है, ठीक है, इस पर एक कवरिंग होती है जिसको बोलते हैं लेंस कैप्सूल। तो जो कैप्सूल होता है इसके दो पोर्शन होते हैं, एक तो होता है एंटीरियर पोर्शन जो आगे की तरफ प्रेजेंट होता है लेंस के, एक होता है पोस्टीरियर पोर्शन जो पीछे की तरफ प्रेजेंट रहता है। तो जो extra capsular cataract extraction surgery, इसमें क्या करते हैं, जो एंटीरियर पोर्शन है इसको रिमूव कर लेते हैं, दूसरा जो लेंस है उसको भी रिमूव कर लेते हैं, बट जो पोस्टीरियर पोर्शन है इसको वैसा का वैसा ही रखते हैं, इसको रिमूव नहीं किया जाता है। ओके, समझ गए। नेक्स्ट वन जो surgery intra capsular cataract extraction, इसमें क्या करते हैं, कंप्लीट लेंस के साथ साथ जो दोनों पोर्शन है कैप्सूल के उनको भी रिमूव कर लिया जाता है, मींस एंटीरियर और पोस्टीरियर दोनों पोर्शन यहाँ पे रिमूव कर लिए जाते हैं। तो इन दोनों Surgery में यही डिफरेंस होता है। अब इसके बाद एक और थर्ड Surgery आती है जिसको बोलते हैं Intra ocular lens implantation. ये क्या होता है, जैसे कि अब यहाँ पे जो है लेंस था, ठीक है, जो लेंस था उसका कैप्सूल वगैरह सब रिमूव कर लिए, बट इसकी जगह अब कुछ लगाना तो पड़ेगा। तो इसके लिए क्या यूज़ करते हैं, इस लेंस की जगह एक प्लास्टिक का लेंस यूज़ किया जाता है जो इस लेंस को रिप्लेस कर देता है। ठीक है, तो ये एक लेंस की तरह ही काम करता है और इस Surgery को बोलते हैं Intra ocular lens implantation. समझ गए ये इसकी सर्जिकल मैनेजमेंट।
नेक्स्ट वन अब बात आती है इसकी नर्सिंग मैनेजमेंट की। तो इसमें हम नर्सिंग मैनेजमेंट में पढ़ेंगे pre operative care and post operative care, means surgery से पहले क्या केयर देनी है और Surgery के बाद में क्या केयर देनी है। तो सबसे पहले अपन बात करेंगे प्री ऑपरेटिव केयर की। तो प्री ऑपरेटिव केयर में क्या क्या इंटरवेंशन या ली जाएगी। तो फर्स्ट वन है कि जब पेशेंट को Surgery के लिए प्रिपेयर किया जाएगा तो उस टाइम क्या करना है, सबसे पहले पर्सन की हिस्ट्री कलेक्ट करनी है और फिजिकल एग्जामिनेशन करना है। उसके बाद क्या करना है, पेशेंट का फेस स्क्रब करना है, मींस फेस को अच्छे से वॉश करना है और जो आई लेशेज होती है, मींस जो पलकें होती हैं उनको रिमूव कर लेना है। ऐसा क्यों करना है, क्योंकि Surgery के टाइम अगर आई लेशेज जो है बीच में जो इंटरफेयर ना करे, इसलिए इनको रिमूव करना है। नेक्स्ट वन, इसके बाद जो पर्सन के वाइटल साइंस है उनको अच्छे से मॉनिटर करना और रिकॉर्ड करते रहना है। नेक्स्ट वन, इसके बाद क्या करना है कि जब पेशेंट को ऑपरेशन रूम में लाया जाता है तो उस टाइम पेशेंट को सारी प्रोसेस जो होती है या जो सारे प्रोसीजर होते हैं उनको अच्छे से समझाना पड़ेगा, जिससे क्या होगा उसकी जो भी एनजाइटी और डर होगा मन में वो रिलीव हो जाएगा। नेक्स्ट वन और क्या यहाँ पे इंटरवेंशन कर सकते हैं कि जो Surgery की जानी है, जैसा हमने मैंने आपको तीन Surgery बताई, तो जो वो Surgery कैसे करते हैं, उसमें क्या-क्या प्रोसीजर होते हैं, क्या स्टेप्स होती है, उसके बारे में जो पेशेंट है और जो फैमिली मेम्बर्स है उनको अच्छे से समझाना। इससे क्या होगा कि उनके मन में जो भी डाउट्स होंगे, जो भी डर होगा वो कम हो जाएगा या क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट वन, यहाँ पे एक और हमको बात का ध्यान रखना है कि पेशेंट को Surgery से पहले ये हमको बताना है कि आपको Surgery से छः से आठ घंटे पहले कुछ भी नहीं खाना पीना है, ठीक है। तो ये भी बात हमको पेशेंट को बतानी है। इसके अलावा जब पेशेंट Surgery रूम में रहेगा तो हमें जो कुछ ड्रग्स भी उसको एडमिट करनी है, लाइक माइड्रेटिक ड्रग्स जो आती है वो और साइक्लोप्लेजिक ड्रग्स जो होती है, ये इस तरह की ड्रग्स हमको पर पेशेंट को देनी है। क्यों देनी है? क्योंकि ये ड्रग्स क्या करती है, माइड्रेटिक ड्रग्स तो क्या करती है, प्यूपिल को डायलेट कर देती है, और साइक्लोप्लेजिक ड्रग क्या करती है, प्यूपिल को पैरालाइज कर देती है, जिससे बाद में क्या रिजल्ट होता है कि जब भी जो लेंस की Surgery की जाएगी तो उसमें इजी वे रहेगा, क्योंकि जो प्यूपिल है वो डायलेट रहेगी, क्योंकि प्यूपिल क्या होती है, लेंस के आगे की तरफ प्रेजेंट रहती है। तो अगर ये डायलेट हो जाएगी तो लेंस से सर्ज आसानी से वहाँ पे रीच आउट कर सकते हैं डॉक्टर और आसानी से Surgery कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट वन, यहाँ पे पर्सन को एक तो इन्फ्ला इन्फ्लामेटरी जो ड्रग्स होती है, कॉर्टिकोस्टेरॉइड ड्रग्स, वो भी यहाँ पे देनी है आई ड्रॉप्स के रूप में। क्यों देनी है? अगर वहाँ पे कोई इन्फ्लामेशन प्रेजेंट है तो उसको कम किया जा सके, क्योंकि इन्फ्लामेशन रहेगा तो वहाँ स्वेलिंग रहेगी और स्वेलिंग रहेगी तो Surgery करने में दिक्कत होएगी, तो यहाँ पे एंटी इन्फ्लामेटरी ड्रग्स देनी है। ओके, तो ये तो बात हो गई प्री ऑपरेटिव केयर की। अब हम बात करें post operative care means after surgery क्या क्या इंटरवेंशंस यहाँ लेनी है। तो फर्स्ट वन है कि इसमें जो Surgery होती है Cataract Surgery, उसमें पेशेंट को ज़्यादा टाइम तक हॉस्पिटल में नहीं रखा जाता है, उसको डिस्चार्ज कर दिया जाता है कुछ ही घंटों में। पर जब Surgery के बाद में ही कुछ इंटरवेंशंस यहाँ पे ली जाती है, कुछ जो है केयर पेशेंट को प्रोवाइड की जाती है। तो कौन-कौन सी केयर होती है? फर्स्ट वन है कि पर्सन के जो वाइटल साइंस है उनको इमीडिएटली चेक करना है, पता लगाना है कि कोई, अ, एबनॉर्मलिटी तो प्रेजेंट नहीं है। नेक्स्ट वन यहाँ पे पेशेंट को ये बताना है कि आपको किसी भी तरह की स्नीजिंग यानी छींक वगैरह, कफिंग वगैरह और स्ट्रेनिंग वगैरह यानी प्रेशर नहीं लगाना स्टूल पास आउट करते टाइम। ऐसा क्यों करना है? क्योंकि अगर आप इस तरह की एक्टिविटीज़ करोगे, मीन्स पेशेंट को ही बोलना है कि अगर आप इस तरह की एक्टिविटीज़ करोगे तो क्या होगा, आपका जो इंट्रा ओकुलर प्रेशर है, मीन्स जो आपका आई प्रेशर है वो क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। इसलिए आपको स्नीजिंग, कफिंग इस तरह की एक्टिविटीज़ नहीं करनी है। ओके, नेक्स्ट वन यहाँ पे क्या करना है, पेशेंट को और आपको बताना है, नर्स को ये कहना है कि आपको किस तरफ सोना है, आपको अपनी अनऑपरेटेड साइड की तरफ सोना है। मीन्स जो करवट लेके सोते हैं, तो जैसे मान लो लेफ्ट साइड में Surgery हुई है, मीन्स लेफ्ट आई में Surgery हुई है, इस साइड हुई है, तो पेशेंट को किस साइड करवट लेके सोना है, राइट साइड में। ऐसा क्यों करना है? ताकि जो लेफ्ट आई है उस पर प्रेशर ना पड़े। ओके, नेक्स्ट वन यहाँ पे पेशेंट को कुछ एंटीबायोटिक्स भी देनी है। एंटीबायोटिक्स से क्या होगा कि किसी तरह का अगर इन्फेक्शन होने के चांस है तो वो नहीं होंगे। दूसरा एंटी इन्फ्लामेटरी ड्रग्स भी दे सकते हैं, अगर Surgery के बाद में किसी तरह का इन्फ्लामेशन व प्रोड्यूस होता है तो उसको कम करने के लिए। ओके, और लास्ट वन यहाँ पे एनाल्जेसिक्स भी दे सकते हैं। किस लिए देंगे? पेन को रिलीव करने के लिए। तो ये बात हो गई पोस्ट ऑपरेटिव केयर की और ये टॉपिक भी कंप्लीट हो गया। अगर आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ लीजिए। Thank you.